कौंच बीज चूर्ण या कौंच पाक, इन दोनों में से कौन है ज़्यादा बेहतर, चलिए जानते हैं। तो पहले कौंच बीज चूर्ण के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं ताकि आगे कौंच पाक के बारे में समझने में आपको आसानी रहे। तो कौंच बीज चूर्ण प्रमुख तौर पर पुरुष काम उत्तेजना को बढ़ाने का कार्य करता है, जिसके परिणाम स्वरूप पुरुष प्रजनन क्षमता में भी सुधार देखा जाता है। साथ ही साथ मानसिक तौर पर भी इसका प्रभाव काफ़ी लाभकारी रहता है। विशेष तौर पर अवसाद की स्थिति में इसका प्रयोग अश्वगंधा के साथ करवाया जाए तो बहुत ही अच्छे परिणाम प्राप्त होते हैं। साथ ही साथ नर्वस सिस्टम को भी यह बल प्रदान करने का काम करता है। विशेष तौर पर हाथ पैरों का कांपना, अंगों पर नियंत्रण खो जाना जैसी अवस्था में इसका प्रयोग बहुत ही अधिक लाभदायी रहता है। वहीं जिन पुरुषों के वीर्य में शुक्राणुओं की संख्या कम हो, उनकी गुणवत्ता अच्छी ना हो, तो ऐसी स्थिति में भी पुरुष बांझपन को दूर करने के उद्देश्य से कौंच बीज चूर्ण का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा बहुत सी जगह पर यह भी लिखा हुआ है या फिर बहुत से वैद्य भी कहते हैं कि धात की समस्या में भी कौंच बीज चूर्ण का प्रयोग लाभदायक रहता है। हालांकि मेरा अनुभव इसके विपरीत रहा है। इस समस्या में मुझे इस औषधि का कोई भी लाभ नहीं दिखाई दिया। देखिए, यहाँ मैं आपको एक बात अच्छे से समझा देना चाहूँगा। मुझे आयुर्वेद के ऊपर पूर्ण रूप से विश्वास है, इसलिए मैं आयुर्वेद में प्रैक्टिस करता हूँ, पर इसका ये मतलब नहीं है कि मैं अपनी बुद्धि का ही प्रयोग ना करूँ। और आयुर्वेद की मुझे यही बात सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है कि यहाँ हर एक आचार्य का अलग मत है और यह बात केवल आयुर्वेद तक ही सीमित नहीं है, बल्कि आयुर्वेद के भिन्न भिन्न आचार्यों के भिन्न भिन्न दर्शन शास्त्रों को मानते थे। मैं आयुर्वेद की भक्ति जरूर करता हूं, पर अंधभक्ति नहीं करता। हो सकता है मैं गलत हूं, पर मेरा यही विश्वास है। खैर छोड़िए, वापस आते अपने विषय के ऊपर। अपने काम उत्तेजना को बढ़ाने वाले गुण के चलते टेस्टोस्टेरोन लेवल को भी यह इनडायरेक्ट तौर पर बढ़ाने का कार्य करता है। वहीं पुरुषों के समान स्त्रियों की भी शारीरिक व प्रजनन अंगों से संबंधित कमजोरी में इसका प्रयोग किया जा सकता है, वहां भी इसका काफी लाभदायक परिणाम रहता है। पर कौंच बीज चूर्ण को लेकर एक बहुत ही बड़ी दिक्कत है कि ये पाचन तंत्र को काफी नकारात्मक तरीके से प्रभावित कर सकता है। विशेष तौर पर इसके प्रयोग से इसे लेने के बाद उल्टी या उल्टी के जैसी इच्छा प्रारंभ हो जाती है, सर में दर्द, किसी किसी को दस्त लग जाते हैं। वहीं हृदय रोगियों के लिए कौंच बीज चूर्ण का सेवन हानिकारक हो सकता है। वो विशेष तौर पर बिना चिकित्सक से परामर्श किए कौंच बीज चूर्ण का प्रयोग ना करें। अब बात कर लेते हैं कौंच पाक की। तो कौंच पाक कौंच बीज चूर्ण के सभी लाभ तो प्रदान करता है, परंतु इसके प्रयोग से कौंच बीज चूर्ण के कारण होने वाले विभिन्न प्रकार के उपद्रवों की संभावना बहुत ही अधिक कम रह जाती है। हालांकि हृदय रोगियों के लिए भी कौंच पाक सुरक्षित औषधि नहीं है। कौंच पाक के अंदर कौंच बीज चूर्ण के अलावा दूध, वंशलोचन, घी, मूसली, जातिफल, जीरा, लौंग, जीवंती, करंज, प्रियंगु, पीपली, बिल्व, अकरकरा, समुद्र सोस, त्रिकटु, चतुर्जात, बंग भस्म, नाग भस्म और लोह भस्म का भी प्रयोग किया जाता है, जिसके प्रभाव स्वरूप यह विशेष तौर पर प्रजनन अंगों को बल प्रदान करने वाली औषधि बन जाती है। खास तौर पर यौन इच्छा में आई कमी और वीर्य में शुक्राणु की गुणवत्ता और उनकी संख्या को बढ़ाने का यह विशेष तौर पर कार्य करती है। हालांकि यौन उत्तेजना में वृद्धि करने के चलते इसका प्रयोग टेस्टोस्टेरोन की वृद्धि के लिए भी किया जा सकता है। साथ ही साथ लिंग में तनाव की कमी को भी यह दूर करती है। इसके प्रभाव से देखा जाता है कि लिंग में तनाव भी काफ़ी अच्छे से आ रहा है, पर वो डायरेक्ट नहीं होता, इनडायरेक्ट होता है। तो कुल मिलाकर ये बात कही जा सकती है कि कौंच पाक कौंच बीज चूर्ण की अपेक्षा अधिक सुरक्षित, अधिक लाभदायक और अधिक प्रभावशाली औषधि है। हालांकि रोगी अनुरूप और स्थिति अनुरूप के अनुसार किन्हीं विशेष परिस्थितियों में कौंच बीज चूर्ण का भी प्रयोग करने की आवश्यकता पड़ सकती है। आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।